Hello everyone, welcome back to Ranker. JEE main 2025 में अब बस मात्र आपके पास चार महीने बचे हुए हैं, इवन इससे भी कम आप कह सकते हो। अब ऐसे में यार हमारा स्ट्रेटेजिक प्लान क्या होना चाहिए कि भैया JEE 2025 के पहले अटेम्प्ट में हम अपने मार्क्स को मैक्सिमाइज कर पाएँ। बिल्कुल प्रूवन ये वाला जो स्ट्रेटजी है भाई आपको बिल्कुल काम आएगा और डेफिनेटली आप अपने से इस चीज़ को रिलेट भी कर पाओगे कि नहीं यार वाकई में अगर इस स्ट्रेटजी के साथ मैं आगे बढ़ता हूँ तो डेफिनेटली JEE में मैं एक अच्छा नंबर और एक डिसेंट स्कोर कर पाऊँगा। तो आइए देखते हैं भाई स्ट्रेटजी है क्या। सबसे पहली चीज़ आप समझने की कोशिश करो भैया कि क्वेश्चन की जो डिफिकल्टी लेवल वो होती कैसे। अगर आप जनरली किसी की भी बात करते हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री या फिर मैथ्स की बात करते हैं, तो जो भाई हमारे पास इजी लेवल के क्वेश्चंस आते हैं वो लगभग हमारे पास आ जाते हैं भैया 40% या फिर आप इसे कह सकते हो 30%। अब जब मीडियम लेवल की बात आती है भाई ये भी वही रेशियो में रहता है, या तो 30% या तो 40%। जो एकदम ही हार्ड रहता है वो रहता है 30%। तो अगर इस कॉम्बिनेशन की हम बात कर लेते हैं या फिर 30 या 40 की बात कर लेते हैं तो 70% स्कोर्स सिर्फ और सिर्फ आप इजी और मीडियम क्वेश्चन से ही स्कोर कर पा रहे होगे। अब ध्यान से समझने की कोशिश करो गलती कहाँ पे बच्चे करते हैं। अब सपोज यार हमारे पास यहाँ मैथमेटिक्स का पेपर है, यहाँ मैथ्स की बात करते हैं। अब 100 में से 70 मार्क्स मुझे स्कोर करने हैं, तो भाई ये तो हमें पता नहीं है कि 70 नंबर इजी और मीडियम उन्हीं चैप्टर से आने वाले हैं जिसे हमने पढ़ाई कर ली है। अक्सर होता क्या यार, जैसे सपोज मैथ्स में 4 पोर्शन है या 5 पोर्शन है, तो हम कहते हैं यार इस पर्टिकुलर पोर्शन को मैं स्किप करना चाहूंगा और मैं पढ़ूंगा इसे, इसे, इसे और इसे। अब क्या पता भाई जो इजी और मीडियम कैटेगरी की ये जो 70% मार्क्स है फिर 70 मार्क्स हैं इसी पर्टिकुलर पोर्शन से पूछ लिए जाएं। एकदम रिलेटेबल बात है ये कि भैया अगर आपको टारगेट करना है कि मुझे हार्ड टच ही नहीं करना या फिर मेरा उतना लेवल नहीं या फिर मैं उसमें का बच्चा नहीं हूँ कि मैं हार्ड क्वेश्चन अभी सॉल्व कर पा रहा हूं, तो आपको टारगेट करना इजी टू मीडियम पे, जहां से आपको मिल सकते हैं भैया 210 नंबर, जो कि गारंटीड 99 परसेंटाइल की ओर आपको लेके जाता है। लेकिन सबसे बड़ा दिक्कत इस वाले में क्या आ रहा है कि हमें यह पता नहीं कि इजी और मीडियम सवाल पूछे कहां से जाएंगे। तो इस स्ट्रेटजी का ये प्रोज भी है और ये ड्रॉबैक भी है कि अगर आपको ये स्ट्रेटजी फॉलो करना है तो आपको कंप्लीट चैप्टर्स पढ़ने पड़ेंगे, यानी कि आपको कुछ भी स्किप नहीं करना। अगर मैथ्स में आपको लगता है पीएनसी मुझे स्किप करना है तो आप यहाँ पे सपोज बिल्कुल भी नहीं हो आप उसे स्किप करो, क्योंकि अगर पीएनसी से इजी और मीडियम सवाल पूछे गए तो हमें करना है, क्योंकि हमारी स्ट्रेटजी ही यही है कि हमें भैया 70% मार्क्स को ले आना है, हमें इजी और मीडियम को ही टारगेट करना है। और हमें यह बिल्कुल भी नहीं पता कि ये 70% टॉपिक्स कहां से पूछे जाने वाले। अब इसका प्रोज क्या है भाई ये भी समझ लो।
जब आप सारे चैप्टर्स पढ़ते हो और आप सिर्फ और सिर्फ टारगेट कर रहे हो इजी एंड मीडियम क्वेश्चंस को, तो भाई आपको बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम प्रैक्टिस या फिर बहुत ज्यादा महारत हासिल करने की जरूरत नहीं है। अगर सपोज आपको लगता है भैया पीएनसी में मुझे दिक्कत आ रही है, तो आप इसके बेसिक्स प्लस थोड़े से मीडियम लेवल तक जाके होल चैप्टर को कंप्लीट करो, प्लस इनके थोड़े बहुत पीवाईक्यूज कर लिए, तो डेफिनेटली अगर हार्ड आता है तो हम यहां से इसको स्किप करेंगे, लेकिन भैया इजी और मीडियम आ गया, कम से कम हम इसे अटेम्प्ट तो करेंगे। तो ये स्ट्रेटजी में आपको ये फायदा मिलेगा कि आप बहुत ही क्विकली चैप्टर्स को कंप्लीट करोगे और आगे बढ़ोगे। बस इसमें एक दिक्कत आएगी, आप किसी भी चैप्टर के यहाँ पे स्किप नहीं कर सकते। तो ये वाली स्ट्रेटजी अगर आपको अप्लाई करनी है भैया कि हमें सिर्फ और सिर्फ ईएम को फॉलो करना है, एच को अवॉइड करना है, तो सबसे पहले ऑल चैप्टर्स को फोकस करना है। किस लेवल्स तक? इजी टू मीडियम लेवल्स तक के प्रॉब्लम आपसे बनने लगे, ये आपको काम करना है। अब इसके बाद यार सवाल आता है भैया हम चैप्टर्स को कंप्लीट कैसे करें, कैसे माने कि एक चैप्टर कंप्लीट हो गया है इस स्ट्रेटजी के लिए। तो ध्यान से आप समझना, सपोज यार मैंने उठाया भाई यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब यार क्वाड्रेटिक इक्वेशन डेफिनेटली या तो मैं कोई कोचिंग ज्वाइन किया हूंगा, या फिर मैं ऑनलाइन क्लासेस ले रहा हूंगा, या फिर मैं पहले से पढ़ा रहा हूंगा। तो पढ़ने का तरीका क्या है भाई, सपोज आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिए थ्री डेज या फिर two days, depending on your time कितना आप इसे टाइम दे सकते हो। तो सबसे पहले दिन भाई आप एक एक टॉपिक जैसे ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ा, कोफिशिएंट्स पढ़ा, या फिर कोफिशिएंट इसमें नहीं बाइनोमियल में आ जाता है, इसमें सपोज हमने पढ़ लिया भाई वेवी कर्व मेथड, और देन यहाँ पे हमने पढ़ लिया भाई लोकेशन ऑफ रूट्स। तो जो जो टॉपिक्स आप पढ़ते चल रहे हो, या फिर नेचर ऑफ रूट्स पढ़ लिया है ना, जो जो टॉपिक्स हम पढ़ते जा रहे हैं, दो दो तीन तीन प्रॉब्लम्स जो भी एग्जाम्पल में आपके मॉड्यूल है, आपके पास ये बुक है, उसको करते चलेंगे। ऐसा नहीं करेंगे पूरा थियरी पहले पढ़ेंगे देन बाद में प्रॉब्लम सॉल्विंग करेंगे, इससे काम नहीं बनेगा। एक टॉपिक पढ़ा, दो तीन प्रॉब्लम एग्जाम्पल वाले किया, एक टॉपिक पढ़ा, दो तीन प्रॉब्लम किया, एक टॉपिक पढ़ा, दो तीन प्रॉब्लम किया, एक टॉपिक पढ़ा, अगेन दो तीन प्रॉब्लम किया। अब ये हो गया हमारा चैप्टर कंप्लीट करने का सबसे पहला तरीका। अब दूसरा क्या है भाई, उसी बुक में उसी मॉड्यूल में आपको दिखेंगे अब मिसलेनियस प्रॉब्लम्स, मतलब मिले हुए जुले हुए कुछ प्रॉब्लम्स आपको देखेंगे। देन अगेन आप उस चैप्टर से 15-20 कंप्लीट टॉपिक्स पूछे जाएंगे उसमें, ये आपको यहाँ पे सॉल्व कर लेना है। नहीं हो रहा है आप 10 मिनट खुद से ट्राई करोगे, बहुत दिक्कत हो रही है आप सोल्यूशन देखोगे। देन एट द एंड आप पीवाईक्यू को ऐसे अटेम्प्ट करोगे जैसे आप एग्जाम में बैठे हो। आप वहाँ से उठाओगे 12 क्वेश्चन और अपने आप को दोगे भैया 30 मिनट कि भैया 30 मिनट में मुझे बहुत ही तेजी से इस 12 क्वेश्चंस को करना है, ताकि आपके पास एक थोड़ा सा सेल्फ कॉन्फिडेंस आए। So this is the right approach to solve, या फिर कोई भी पेपर आपको यहाँ पे कोई भी चैप्टर अगर कंप्लीट करना तो इस तरीके से आप कर सकते हो। एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यार, आपको एट द एंड खुद पता चल जाएगा भाई कि क्या-क्या चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है। आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, वो भी कितना, सिर्फ और सिर्फ एक से दो पन्ने का शॉर्ट नोट्स जिसमें सारी चीज़ें लिखी हों, ताकि एग्जाम के दिन हमें पूरा बुक ना पलटना पड़े, जिसमें यह भी लिखा हो फलाने क्वेश्चन में फलाना कॉन्सेप्ट यूज हुआ था, ये मुझे याद रहना चाहिए, तो ये आप इसमें लिखोगे। तो ये दो पेज समझ लो आपके लिए ब्रह्मास्त्र का काम करेगा। So this is the right way to complete any chapter. अब बात करते हैं भाई पेपर हम एग्जाम हॉल में अटेम्प्ट कैसे करेंगे। सबसे पहली चीज डिस्ट्रीब्यूशन भाई, कि हम अटेम्प्ट या फिर चालू क्या करें। डेफिनेटली अभी का जो पैटर्न चल रहा है पीसीएम में मैथ्स सबसे ज्यादा टफर साइड पे पूछा जा रहा है, और मैथ्स कोई आपका रिश्तेदार नहीं है कि आपको ज्यादा नंबर देगा या आपकी बहादुरी पे कि आप मैथ्स को दो घंटे दे दिए, तीन घंटे पूरे दे दिए, आपको सौ की जगह तीन सौ मार्क्स दिलाएगा। नहीं, आपको इजी जो चैप्टर से या फिर इजी जो हमारा सब्जेक्ट उससे स्टार्ट, आपको ये इजी लगता है आप इसे पहले करो, ये इजी लगता है ये स्टार्ट करो। तो सबसे पहला काम हमने सिलेक्शन कर लिया भाई क्या करना है। देन हम उसके पर्टिकुलर इजी क्वेश्चंस को बहुत तेजी से करते हुए निकल चलेंगे भाई कि यार फिजिक्स में पंद्रह क्वेश्चन बन गए, केमिस्ट्री में पंद्रह क्वेश्चन बन गए। अब यहां से आपके अंदर एक अलग लेवल का सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है। पहले हमने यहाँ पे क्या कर लिया भाई, क्वेश्चंस में देख लिया कि ये क्वेश्चंस मुझसे बनेंगे। अब जब आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस आ गया यार तीस क्वेश्चंस तो मैंने पैंतालीस मिनट में ही कर दिए। So this is the real confidence to boost again for your thirty questions. इससे आप ज्यादा मोटिवेटेड रहोगे और आप इस चीज को फील करते होगे कि भाई अगर आपके पास कोई पेपर आ गया और शुरू के दो चार क्वेश्चन नहीं बने और आधे घंटे बीत गए, भाई साहब कान आपका लाल हो जाएगा, आपसे कोई भी सवाल यहाँ पे बनने वाला नहीं है। तो सबसे पहले एग्जाम में भी एक सेल्फ कॉन्फिडेंस की बहुत जरूरत होती है कि यार मैंने इतना तो कर लिया, इतने कम टाइम अभी मेरे पास भैया सवा दो घंटे हैं, अब आराम से मैं करूंगा, तो इसके बेसिस पे आप डेफिनेटली आगे अच्छा कर पाओगे। तो जैसे ही पीसीएम, पीसी, फिजिक्स और केमिस्ट्री हम अटेम्प्ट करते हैं, इसमें से हम टाइम थोड़ा सा खींचने की कोशिश करेंगे, पंद्रह बीस मिनट हमें एक्स्ट्रा मिल जाए, तो ये वन आवर्स प्लस फिफ्टीन मिनट्स को आप यूटिलाइज कर, क्योंकि मैथ्स का पेपर अगेन लेंथी आ रहा है, आप इसे मैथ्स के लिए यूज कर सकते हो। देन अगेन आप अपने आंसर्स को एक बार रिव्यू करते हैं कि भाई ऐसा तो नहीं मैं आसान क्वेश्चन को भी गलत कर दिया हूं, देन आप इस फाइनल पेपर को सबमिट करते हैं। So this is the right approach to attempt any paper. अब ये जो अप्रोच है ये आपको थ्रू आउट कांस्टेंट रखना है वाइल गिविंग मॉक टेस्ट। आप सभी को पता है मॉक टेस्ट बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि आप किसी भी जंग में जाते हो भाई उससे पहले आपको प्रैक्टिस करना जरूरी है। पता चला आपके पास बंदूक है, आप डायरेक्ट ही चले गए जंग में, नहीं, उससे पहले आप ट्रेनिंग लोगे, मॉक करोगे, निशाना मारोगे, देखोगे भाई लग रहा है या नहीं। तो मॉक तो डेफिनेटली आपको देना ही देना है। मॉक में ही आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग भी कवर हो जाता है। मॉक आपके ऊपर है, आप चैप्टर वाइज दे सकते हैं, आप टॉपिक वाइज दे सकते हैं, मॉक आप पूरा का पूरा कंबाइन करके दे सकते हैं, क्यूमुलेटिव दे सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं। But this is the most important part कि आपको एक रियल फील आनी चाहिए कि नहीं यार मैं प्रिपेयर्ड हूँ एग्जाम के लिए और मैं इन चीज़ों को फॉलो कर रहा हूँ ताकि मेरी एक हैबिट बनी हुई है कि मैं एग्जाम में अच्छा कर पाऊँ। अब जैसे मॉक आपने दिया थ्री आवर्स का, इसके बाद आपको करना है भैया सेल्फ एनालिसिस। ये आपको करना है कि भाई तीन घंटे के पेपर में मेरे एक सौ बीस मार्क्स क्यों आए, कौन कौन से पोर्शन मुझे दिक्कत दे रहे हैं, क्या मेरा टाइम मैनेजमेंट खराब है, किस वजह से मेरे मार्क्स यहाँ पे कम आ रहे हैं। आज एनालाइज किया, दूसरे में थोड़ा सा इंप्रूव किया, तीसरे में और इंप्रूव किया, चौथे में और इंप्रूव किया, पांचवें में और किया, डेफिनेटली आप दसवें मॉक टेस्ट तक काफी ज्यादा प्रो हो जाते हो। तो मॉक टेस्ट आपको डेफिनेटली देना है। और भी क्वेरी है आपकी तो एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बता दो। अगर इस चैनल पे नए हो तो इस वाले टेलीग्राम चैनल को डेफिनेटली ज्वाइन कर दो, अपने दोस्तों में शेयर भी कर दो। Thank you very much, take care, bye bye.